आज हमारे सौ के सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, मतलब मेरे एक लाख सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, जिससे आज मैं बहुत खुश हूँ, सच में बहुत खुश हूँ। आज पता है एक बात याद आती है, मेरी अम्मी जान कहा करती थी कि तू बहुत कुछ कमाएगा, बहुत ज़्यादा पैसा कमाएगा, बहुत बड़ा आदमी बन जाएगा, पर उस समय कोई टॉर्च नहीं आता था। ये जो कमाई आप स्क्रीन पर देख रहे हो ना, ये मेरी एक महीने की कमाई है। शायद ये मेरे लिए कम होगी, लेकिन मेरे घर वालों के लिए बिल्कुल कम नहीं है। शायद हमारे घर में कोई पहला ऐसा शख्स होगा जो इतना पैसे कमा रहा है, पहले कोई नहीं था। मैं अपने वन लाख सब्सक्राइबर से इतना खुश नहीं हूँ जितना मेरे घर वाले हैं। सच बता रहा हूँ भाई, दिल से, कोई मस्ती नहीं कर रहा हूँ आज मैं। मैंने इससे पहले कभी सोचा नहीं था कि मैं भी इतना कमा लूंगा। सच बता रहा हूँ भाई, एक बात दिल से बता रहा हूँ, मेरा कभी भी इतना टारगेट नहीं रहा कि मैं इतने पैसे कमा पाऊंगा, सच में कभी नहीं रहा। लेकिन मेरी सबसे बड़ी मैक्सिमम सोच पहले ये थी, आज से करीब डेढ़ साल पहले, कि मेरे को कोई ऐसी जॉब मिल जाए जिसमें मैं टेन थाउजेंड मंथली कमा सकूं, मतलब दस हज़ार रुपये महीने में कमा सकूं। ये मेरा सबसे मैक्सिमम टारगेट था। लेकिन जैसे जैसे मैं इस यूट्यूब पे आया और मैंने ऐसे बहुत सारी मोटिवेशनल वीडियोज देखी जिनसे मुझे लगा यार भाई मैं भी कुछ कर सकता हूँ, तो मैंने तभी सोच के मैंने ये अपना ही चैनल स्टार्ट किया था। आज इस चैनल पर वन लाख सब्सक्राइबर्स हैं। मैं बिलीव नहीं कर पा रहा हूँ अपने आप पे कि कैसे हो गए, पर जो भी है सब आपकी then है भाई। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ दिल से thank you. अगर आप भी इस दुनिया को कुछ वैल्यू देना चाहते हो, कुछ करना चाहते हो इस दुनिया के लिए, तो आप इस वीडियो को देखो। सच में मैं फालतू चीज़ों के लिए किसी को रिकमेंडेड नहीं करता हूँ। अगर आप इस वीडियो को देखोगे ना तो भाई सच में आप भी कुछ कर जाओगे, सब कुछ कर जाओगे। मेरे को ये पता नहीं कि आप कैसे करोगे, आपके अंदर से आएगा कि भाई मुझे भी कुछ करना है, और आप जरूर कर जाओगे। मैं इस वीडियो को इसलिए नहीं बता रहा हूँ आपको कि मुझे कोई पैसे कमाने हैं, नहीं भाई मुझे कोई पैसे नहीं कमाने हैं, मेरे को तो बस आपको ये वीडियो शेयर करनी है, बस इसलिए कर रहा हूँ। और अगर ये वीडियो कॉपीराइट मानी जाती है, इसमें अगर मेरा चैनल सस्पेंड भी हो जाए ना तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपके सामने वीडियो प्ले कर देता हूँ। ओके,
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज मैं आपको एंजो डिमार्को की book the millionaire fast lane से अमीर बनने के तीन रास्ते बताऊंगा। तो दोस्तों, बिना किसी डिले के हम डायरेक्ट आते हैं काम की बात पर। पैसा कमाने के तीन रास्ते हैं, साइड वॉक, स्लो लेन और फास्ट लेन। सबसे पहले देखते हैं कि साइड वॉक पर चलने वाले कौन हैं।
साइड वॉकर्स वो हैं जो पे चेक पर जीते हैं। इनकी फाइनेंशियल इंटेलिजेंस ऑलमोस्ट जीरो होती है। हो सकता है कि इनकी इनकम बहुत ज़्यादा हो, लेकिन वो चाहे जितना भी कमा लें सारा खर्च कर देते हैं, जैसे कि एक्टर्स और प्रोफेशनल खिलाड़ी। साइड वॉकर्स के साथ प्रॉब्लम यह है कि अगर किसी वजह से इन्हें काम मिलना बंद होता है तो इनकी इनकम भी कम्प्लीटली बंद हो जाती है और ये सड़क पर आ जाते हैं, क्योंकि इन्हें कोई दूसरा काम करना भी नहीं आता। इसीलिए कई बार आपने न्यूज़ में सुना होगा कि पुराने ज़माने के एक्टर की गरीबी में मौत या नेशनल लेवल चैंपियन की माली हालत ख़राब। सेकंड रास्ता है स्लो लेन, जिस पर मैक्सिमम लोग चल रहे हैं और ये रास्ता कुछ ऐसा है। अच्छी एजुकेशन लो, अच्छा जॉब करो, पचास साल तक हार्डवर्क करते हुए अपनी सैलरी में से पैसा बचाओ और साढ़े छह परसेंट एनुअल रिटर्न की उम्मीद पर उसे इन्वेस्ट करो। एंड फाइनली जब आप सिक्सटी फाइव इयर्स के हो जाओगे, ऑफकोर्स अगर आप जिंदा रहे तो, तब व्हील चेयर पर आप अपनी सेविंग्स पर ऐश कर सकते हो। सैडली ज़्यादातर लोगों के लिए यही सबसे अच्छा रास्ता है। लेकिन अगर आप अपनी फेवरेट कार बुढ़ापे में नहीं जवानी में चलाना चाहते हो तो स्लो लेन आपके लिए नहीं है। But slow lane side walk से ज़्यादा सेफ है। ज़्यादातर लोग फास्ट लेन पर नहीं चल सकते क्योंकि वो फास्ट लेन की डिमांड पूरी नहीं कर सकते। उनके लिए स्लो लेन ही अच्छी है। मंडे टू सैटरडे दबाकर काम करो, फिर संडे एंजॉय करो, फिर मंडे टू सैटरडे दबाकर काम करो। अब देखते हैं तीसरा रास्ता, फास्ट लेन। इसका आइडिया ये है कि आप जितनी ज़्यादा वैल्यू दुनिया को दोगे आप उतना ज़्यादा पैसा कमाओगे। वैल्यू देने का मतलब ये नहीं है जो कॉमनली समझा जाता है कि किसी को भाव देना। वैल्यू देने का मतलब ये भी नहीं है कि आप बाहर जाओ और किसी को पैसे दे दो। पैसे देना वैल्यू देने का लोवेस्ट फॉर्म है। तो हायर फॉर्म क्या है? मान लो कि आपने एक ऐसी दवा बना ली जो किसी भी तरह के कैंसर का इलाज कर सकती है। ये सबसे बड़ी वैल्यू है जो आप दुनिया को दे सकते हो। अगर आप उस दवा का पेटेंट करवा लो तो आप एक अरबपति बन सकते हो। ये था हायर वैल्यू देने का एक एग्जाम्पल। तो फास्ट लेन का आइडिया ये है कि आप जितनी ज़्यादा वैल्यू जितने ज़्यादा लोगों को दोगे आपके पास उतना ज़्यादा पैसा आएगा। As simple as that. सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है ना? तो फिर ज़्यादातर लोगों के लिए स्लो लेन ही अच्छी क्यों है? क्योंकि ज़्यादातर लोग खुद को इस काबिल नहीं बना पाते हैं कि वो लोगों को अच्छी वैल्यू दे सकें। ऐसा क्यों? अब ध्यान से सुनना। क्योंकि वैल्यू देने के लिए टीवी देखना बंद करके सीखना शुरू करना होगा। अगर आपको कुछ आता ही नहीं होगा तो आप क्या वैल्यू दूसरों को दोगे? कपिल शर्मा का शो देखकर या के बी सी देखकर यह जान लेने में कि लास्ट ईयर सानिया मिर्जा ने किसको हराया था, आप क्या वैल्यू दे सकते हो? सोचिए, जब आप टीवी देख रहे थे तब सचिन और बिनी बंसल फ्लिपकार्ट शुरू करने पर काम कर रहे थे। जब आप ऑर्कुट पर टाइम पास कर रहे थे तब संदीप महेश्वरी इमेजेस बाजार डेवलप कर रहे थे। एंड जब आप किसी न्यूज़ चैनल पर देख रहे थे कि दो हज़ार के नोट्स में नैनो जी पी एस लगा हुआ है, तब कोई और स्मार्ट बन रहा था और दुनिया को वैल्यू देने की तैयारी कर रहा था। मैं भी बहुत टीवी देखता था, लेकिन जब मैंने टीवी देखना बंद किया और बुक्स पढ़ना स्टार्ट किया तो इससे यह हुआ कि आज मैं करीब चार लाख लोगों को वैल्यू दे रहा हूँ, जिसके बदले मुझे इतना मिल रहा है कि जो किसी भी नाइन टू फाइव जॉब में नहीं मिल सकता। और ये कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है। सैलरी कंटिन्यूअसली नहीं बढ़ती, लेकिन बिजनेस बढ़ाने की कोई लिमिट नहीं है। आप बिजनेस कुछ महीनों में ईजिली डबल कर सकते हो, लेकिन सैलरी डबल नहीं कर सकते। तो कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया होगा। जितनी ज़्यादा वैल्यू आप जितने ज़्यादा लोगों को दोगे उतना ज़्यादा पैसा आपको मिलेगा। इसी वजह से बिल गेट्स दुनिया के सबसे अमीर इंसान है। गेट्स ने हाई वैल्यू बहुत ज़्यादा लोगों को दी, जो कि दिन भर टीवी देखने वाला और व्हाट्सएप पर फनी वीडियोस फॉरवर्ड करने वाला नहीं दे सकता।
तो याद रखिए, अगर आपको फास्ट लेन पर चलना है तो आपको सीखने में ज़्यादा टाइम देना होगा और टाइम पास पर टाइम कम करना होगा। That's it.